हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अभी मैं आटा गूंद रही हूँ, ये सुबह सुबह का टाइम हो रहा है बच्चों का स्कूल जाने का। तो सबसे पहले जो मेरा काम होता है, मैं हमेशा आटा गूंद कर रख देती हूँ ताकि जब मैं रोटियाँ बनाऊँ तो एकदम सॉफ्ट बने। आज के इस minivlog में मैं कोई Recipe नहीं शेयर करने वाली हूँ, सिर्फ मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैं अपने बच्चों को टिफ़िन में क्या भेजती हूँ। मैं बच्चों को टिफ़िन में जो भी खाने को भेजती हूँ उसके क्लासमेट्स को, इवन टीचर्स को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ भी मैं शेयर करूँगी किस तरीके से मैं अपने बच्चों को खाना भेजती हूँ। और यहाँ मैं सबसे पहले कर रही हूँ पूड़ी बनाने की तैयारी। कैसरोल में सबसे पहले मैं लगाती हूँ टिश्यू पेपर या बटर पेपर, ताकि जो पूड़ी का एक्स्ट्रा ऑयल है उसके अंदर आ जाए। फिर थोड़ा सा ऑयल लगाकर आटे को मैं थोड़ा सा और मल लेती हूँ ताकि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए, ताकि बच्चों को जो पूड़ी जब वो खाएं ना स्कूल में तो उन्हें हार्ड ना लगे, एकदम सॉफ्ट लगे। जब भी मैं पूड़ी बनाती हूँ ना, मैं हमेशा इसी तरीके से आटे को सिलेंड्रिकल शेप देकर इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर कर रख लेती हूँ। इससे मुझे लगता है कि काम थोड़ा जल्दी हो जाता है और साथ ही साथ पूड़ी बेलती जाती हूँ और फ्राई करती जाती हूँ। और पूड़ी बेलने के लिए मैं यहाँ पर सूखा आटा बिल्कुल भी नहीं लगाती हूँ, हमेशा मैं हल्का सा ऑयल लगाकर पूड़ी को बेलती हूँ। इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो आपका जो ऑयल है कभी भी ख़राब नहीं होगा। आप जितनी मर्जी पूड़ियाँ तल लो, आपका ऑयल एकदम साफ रहेगा। तो आप देखिए, मैं सबसे पहले जो मैंने पूड़ी बनाई है उसका मैं क्या कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने इसे ग्लास से लेके काट दिया है। एकदम छोटे-छोटे साइज़ की पूड़ी बना रही हूँ क्योंकि ये मेरे बच्चों की डिमांड है। इनको अलग-अलग शेप की पूड़ी खाना बहुत ज़्यादा पसंद है। कभी इन्हें गोलगप्पे के साइज़ की पूड़ी चाहिए होती है, कभी इन्हें भटूरे के साइज़ की पूड़ी चाहिए होती है। मतलब कि हर बार इनकी डिमांड और इनकी चॉइसेस चेंज हो जाती है। I am sure हर घर में हर बच्चे ऐसे ही होते हैं और अगर हम इनकी डिमांड जो कर सकते हैं पूरी वो हमें करनी चाहिए। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिससे बच्चे खुश हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि घर का बना हुआ खाना किसी भी तरीके से बच्चों को खिला दिया जाए और वो बच्चे खा ले आराम से, तो उससे बेस्ट कोई चीज़ नहीं होती है। तो बच्चों की डिमांड पूरी करने के बाद मैंने थोड़ी सी बड़े साइज़ की पूड़ी बनाई कि कम से कम इनका खाना खा के पेट तो भर सके। तो इस तरीके से मैं सारी पूड़ियाँ बनाकर मैं रख लेती हूँ और तुरंत ही गर्मा गर्म इनको पैक करके दे देती हूँ और एक एक पूड़ी मेरे बच्चे खाकर भी चले जाते हैं। तो चलिए अब हम करते हैं इनका टिफिन पैक। तो यहाँ पर मैंने छोले जो हैं पहले बनाकर रख लिए थे और छोले जो हैं मैंने Recipe इसलिए नहीं शेयर करी आपके साथ क्योंकि इसे मैंने बहुत ही कम ऑयल में, कम मिर्च मसालों में बनाया है, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते हैं। मतलब एक बेटी नहीं खाती है और एक को स्पाइसी चाहिए, मतलब दोनों की डिमांड और टेस्ट प्रेफरेंसेस बहुत अलग-अलग है, तो उनके हिसाब से मुझे चीज़ों को कस्टमाइज़ करना पड़ता है हर बार। जिस दिन सब्जी में थोड़ा सा भी ऑयल ज़्यादा हो जाए या थोड़ी स्पाइसी बन जाए तो तुरंत ही नायरा की कंप्लेन आ जाती है। स्कूल आते ही पहला ये काम होता है, मम्मा आपको इतना ऑयल नहीं डालना था, मम्मा आपको इतनी मिर्ची नहीं डालनी थी। तो मुझे तो लगता है कि यार बच्चा अगर ढंग से खाना ना खा पाए उससे अच्छा है कि आप कम मिर्च मसाला डाल के बना लो और हम लोग इस तरीके से एडजस्ट कर लेते हैं, ना इसके पापा को प्रॉब्लम होती है ना मुझे प्रॉब्लम होती है, हम ऐसा ही खाना खा के खुश हैं। जिस दिन कोई अच्छी चीज़ बनती है मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैक कर देती हूँ, क्योंकि बच्चे school में शेयर भी करते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, तो बच्चों को खाने के लिए कम ना पड़ जाए इसलिए मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही बांध देती हूँ। तो ये तो हो गया इनके लंच ब्रेक के लिए टिफ़िन पैक। अब आ जाते हैं हम फ्रूट ब्रेक के लिए। मॉर्निंग प्रेयर जैसे ही ख़त्म होती है तुरंत इनका होता है फर्स्ट ब्रेक, जिसके लिए आज मैं भेज रही हूँ मिक्स नट्स और सीड्स। और रोज़ मैं अलग अलग भेजती हूँ, कभी मैं सीजनल फ्रूट्स भेज देती हूँ या कभी मखाने को रोस्ट करके भेजती हूँ, पोहा भेज देती हूँ, या जो इन बच्चों को पसंद है लेकिन वो हेल्दी हो वो ही भेजती हूँ। और हर खाने में मैं हरा धनिया डालना बिल्कुल भी नहीं मिस करती हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इसी तरीके से रोज़ मैं सुबह उठकर बड़े प्यार से बच्चों का टिफ़िन पैक करती हूँ, जिसमें कुछ बच्चों की पसंद की चीज़ें होती हैं, कुछ मेरी पसंद की चीज़ें होती हैं। और जिस तरीके से खाना बच्चों और मेरी पसंद से पैक होता है, उसी तरीके से जो टिफ़िन है वो भी बच्चों की पसंद का है। ये है बोरोसिल का इंसुलेटेड स्टील टिफ़िन, जिसमें खाना रहता है बिल्कुल गर्म और खाना गिरता बिल्कुल भी नहीं है, ये एयर टाइट है। हाँ, लेकिन मैंने कभी-कभी नोटिस किया है कि थोड़ा बहुत ऑयल आ जाता है बाहर अगर आपका खाना बहुत ज़्यादा ऑयली हो तो। और ये स्पेशली मैंने अपनी बड़ी बेटी के लिए परचेज़ किया था। अब आने के लिए कुछ ख़रीदा है तो नायरा के लिए कैसे ना आए, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो सेम टिफ़िन मैंने एक साइज़ छोटा मैंने नायरा के लिए भी ऑर्डर कर दिया। प्लास्टिक टिफ़िन भेजने की जगह आप इस तरीके से स्टील टिफ़िन में भेजें, बच्चों का खाना गर्म भी रहता है और एकदम सेफ भी रहता है। तो ये हो गया मेरे बच्चों का टिफ़िन पैक। और यहाँ बच्चे भी रेडी होकर school के लिए निकल चुके हैं, नीचे कर रहे हैं इनके पापा वेट। रोज़ इनके पापा इनको school छोड़कर आते हैं। बच्चों के जाने के बाद मैं घर के सारे काम वाम करके फ्री हो जाती हूँ और नहा धोकर अपने खाने की तरफ लग जाते हैं हम लोग। तो यहाँ मैं बना रही हूँ पूड़ियाँ अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए, और अगर आप भी खाना चाहते हैं तो आप भी जल्दी से आ जाओ। बच्चे भी school गए, घर का काम भी हो गया, यहाँ खाना भी बन गया, अब क्या बचा है भाई, नाचना गाना ये भी बहुत ज़रूरी है। तो मैं कौन से गाने पे डांस कर रही हूँ आप लोग मुझे ये कमेंट करके बताओ, और ये भी कमेंट करके बताओ किस किस को मेरी तरह घर के सारे काम करते वक्त नाचने का बहुत शौक है। बच्चों के लिए मैंने बनाई थी छोटी छोटी पूड़ियाँ और अपने लिए मैंने बनाई है अपने साइज़ की बड़ी बड़ी पूड़ियाँ। भाई नन्ही मुन्नी पूड़ियों से मेरा क्या होगा। फिर मैंने भी ट्राई करे चने और पूरी। कम मिर्च मसालों में भी इसका काफ़ी अच्छा टेस्ट आया है। और अगर आप कुछ चटपटी मसालेदार सी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Bye bye and take care.